Hello learners and welcome back to your own channel LIY English, learn it yourself. तो लर्नर्स, आज का ये वीडियो बहुत ही स्पेशल है, ख़ास है मेरे लिए, क्योंकि फ़र्स्ट टाइम मैं ऐसे किसी पर्सनल टॉपिक के ऊपर, पर्सनल चीज़ के ऊपर वीडियो बना रही हूँ। इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूँगी कि कैसे मैंने UGC NET का एग्ज़ाम क्लियर किया अपने फ़र्स्ट attempt में ही। दो रीज़न है ख़ास तौर पे इस वीडियो को शेयर करने के। पहला कि अगर आप में से कोई भी UGC NET का एग्ज़ाम देना चाहता है या कोई भी Competitive Exam देना चाहता है, देने का मन है लेकिन श्योर नहीं है, कॉन्फिडेंट नहीं है, नर्वस है, तो मैं आपसे अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहती हूँ कि जब मैंने ये एग्ज़ाम में अपीयर होने का सोचा तो मैं भी बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट नहीं थी, बहुत ज़्यादा होपफुल नहीं थी अपने रिज़ल्ट को लेके, क्योंकि ऑब्वियसली ये काफ़ी टफ एग्ज़ाम है और सिर्फ सिक्स परसेंट एस्पिरेंट जो अप्लाई करते हैं इस एग्ज़ाम के लिए वो क्लियर कर पाते हैं। प्लस मैंने इस साल जब अपीयर किया तो ये मर्ज्ड साइकिल था। UGC NET साल में दो बार होता है, लेकिन कोविड के टाइम से ये एग्ज़ाम नहीं हो पाया था उस पर्टिकुलर ईयर, तो उस वजह से पिछले साल और इस साल भी साल में दो बार की जगह सिर्फ एक बार ही हुआ। यानी आप समझ सकते हैं कि जो कंपटीशन है वो भी डबल हो जाता है। तो इसलिए मैं ज़्यादा कॉन्फिडेंट नहीं थी, लेकिन मैंने सोचा कि चलो मन बना लिया है तो ट्राई कर ही लेते हैं, और मैंने ट्राई किया और कामयाबी भी मिली थैंकफुली। तो पहला रीज़न इस वीडियो को शेयर करने का आप लोगों से यही है कि अगर आप में से कोई भी किसी भी तरह का Competitive Exam देना चाहता है लेकिन नर्वस है, कॉन्फिडेंट नहीं है, डर लग रहा है, तो ये सब होना नॉर्मल है। मैं ये तो नहीं कहूँगी कि आप नर्वस मत होइए, किसी को ऐसे बोल देने से कि आप नर्वस मत होइए, आप ऐसे नर्वस नर्वसनेस को रोक नहीं सकते हैं किसी और के कहने से। ये नेचुरल फीलिंग्स है, किसी भी एग्ज़ाम से पहले सबको ही होता है। लेकिन ध्यान रहे कि ये सारी जो नर्वसनेस है और जो डर है वो आपको पीछे ना घसीटे, कोई चीज़ को ट्राई करने से रोके नहीं। तो अगर आप सोच रहे हैं, अभी तक आपने मन नहीं बनाया, तो प्लीज़ बिना झिझके ये सारी फीलिंग्स को, नेगेटिव फीलिंग्स को साइड में रखें, ये काम में आती है आपके एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के लिए। लेकिन एग्ज़ाम को ज़रूर अपीयर कीजिए, किसी भी एग्ज़ाम को जो आप करना चाहते हैं, तो बिल्कुल भी झिझके नहीं, हिचकिचाए नहीं, और ट्राई कीजिए, अटेम्प्ट कीजिए, और अगर आप मेहनत करोगे तो आप ज़रूर कामयाब होगे। तो ये मेरा पहला रीज़न था। सेकंड रीज़न ये है कि इस वीडियो में मैं आपसे सात ऐसे टिप्स या स्टेप्स कह लीजिए शेयर करूंगी जो मैंने फॉलो किए और क्लियरली मुझे बहुत काम आए, जिससे मैंने ये एग्ज़ाम क्लियर किया। और ये ऐसे जनरल ट्रिप टिप्स है कि जो कोई भी आप में से ट्राई कर सकता है या अप्लाई करके किसी भी competitive exam, not just UGC NET, किसी भी Competitive Exam को अपीयर करोगे तो I am hundred percent sure कि you will succeed.
तो चलिए बिना देर की स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले उन लोगों के लिए जिनको UGC NET के बारे में नहीं पता है, बहुत शॉर्ट में मैं बताना चाहती हूँ कि UGC NET यानी यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन के द्वारा ये एक एग्ज़ाम कंडक्ट होता है, नेट यानी नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट, जो आपकी एलिजिबिलिटी टेस्ट करता है। अगर आप इस एग्ज़ाम को क्रैक कर लेते हो तो आप किसी भी कॉलेज या यूनिवर्सिटी में all over India as an assistant professor काम कर सकते हैं। इस एग्ज़ाम में दो पेपर होते हैं। फर्स्ट पेपर जो होता है वो सबके लिए कॉमन होता है, जो होता है आपका टीचिंग एबिलिटी के ऊपर, टीचिंग एप्टीट्यूड, रिसर्च एप्टीट्यूड और रीजनिंग एबिलिटी को जज करने के लिए होता है। और सेकंड पेपर ऑप्शनल होता है जो आप खुद चूज़ करते हैं, जिसमें आपने मास्टर्स किया है वही सब्जेक्ट आपको चूज़ करना होता है। मेरा सब्जेक्ट एजुकेशन था और टोटल 300 मार्क्स का ये एग्ज़ाम होता है और इसे आप जितनी बार चाहे उतनी बार अटेम्प्ट कर सकते हैं। अगर आप पहली बार, दूसरी बार या जितने भी बार, जब तक आप सक्सेसफुल नहीं होते एग्ज़ाम में, इस एग्ज़ाम को क्लियर नहीं करते हैं, आप उसे अटेम्प्ट कर सकते हैं। And I am very happy and grateful के फर्स्ट attempt में ही मेरा एग्ज़ाम ये क्लियर हो गया। तो चलिए सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट की तरफ आ, आते हैं इस वीडियो के। वो सात स्टेप्स जो मैंने फॉलो किए, और ऑब्वियसली अगर आप फॉलो करोगे किसी भी एग्ज़ाम को लेके, किसी भी Competitive Exam में, तो I am hundred percent sure कि आप ज़रूर कामयाब होंगे। लर्नर्स, ऐसे तो आपको ऑनलाइन आप नेट पे देखोगे, इंटरनेट पे आपको बहुत सारी टिप्स ट्रिक्स मिल जाएंगे Competitive Exam क्रैक करने के लिए, लेकिन इसमें मैंने आ, सिर्फ वही चीज़ों को इंक्लूड किया जो मैंने अप्लाई किया या मैं अप्लाई कर पाई। मैंने भी बहुत सारे वीडियोस देखे, बहुत सारा पढ़ा नेट पे इस चीज़ के बारे में कि कैसे एग्ज़ाम को क्लियर करना है, लेकिन हर चीज़ आप नहीं अप्लाई कर सकते हो और आपको गारंटी नहीं होती है कि कौन सी चीज़ अप्लाई करके आपको सक्सेस मिलेगी। तो इस वीडियो में मैंने वही चीज़ें इंक्लूड की जो मैंने की है और स्टेप बाय स्टेप मैं आपसे ये सारे टिप्स शेयर करूँगी। सबसे पहली चीज़, take all the necessary information about the exam. Now I know कि लर्नर्स आप एकदम ब्लाइंड फोल्डेड तो नहीं जाते हो किसी भी एग्ज़ाम के लिए, uh, लेकिन ऐसे होता है कि आपको एग्ज़ाम के बारे में, स्पेशली कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के बारे में कुछ चीज़ें पता है, कुछ चीज़ें नहीं पता है। तो किसी भी एग्ज़ाम को अपियर करने से पहले मेरा फर्स्ट सुझाव आप लोगों के लिए यही रहेगा कि सारी इन्फॉर्मेशन, जितनी इन्फॉर्मेशन हो सकती है आप ले लीजिए हर सोर्सेस से। मेरे आसपास कोई आ, ऐसा इंसान नहीं था कि जिसने UGC NET अपीयर किया है, क्लियर किया है। अपीयर करने वाला ही कोई नहीं था मेरी जान पहचान में, तो मुझे कोई ऐसे पर्सनल लेवल पे इंफॉर्मेशन नहीं मिली थी, थोड़ी बहुत जानकारी थी। तो बाकी सारी जानकारी के लिए मेरे हमारे गूगल बाबा है, मैंने उसी से हेल्प ली, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन ली, मैंने सारी इन्फॉर्मेशन ले ली ऑलमोस्ट जब तक कि मैं बिल्कुल क्लियर नहीं हूँ। तो फर्स्ट स्टेप यही है कि किसी भी एग्ज़ाम को लेके जब तक आप पूरी तरह क्लियर नहीं है उस एग्ज़ाम के हर एस्पेक्ट को लेके, then you should not proceed.
आपको किसी भी एस्पेक्ट को लेके उस एग्ज़ाम के डाउट नहीं होना चाहिए, बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए कि what you are going into. आपको पता होना चाहिए कि आप क्या कर रहे हो, क्या चीज़ दे रहे हो, किस एग्ज़ाम के लिए आप अटेम्प्ट करने जा रहे हो। तो उस एग्ज़ाम का ऑब्जेक्टिव आपके दिमाग में बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। तो first step, take all the necessary information. उसके बाद आप इस एग्ज़ाम को अप्लाई कीजिए। UGC NET जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन होता है, तो मैंने ऑनलाइन एप्लीकेशन दी पूरी जानकारी लेने के बाद। तो एप्लीकेशन के बाद जो सेकंड स्टेप, सबसे पहले चीज़ जो मैंने की वो थी सिलेबस देखना। नो योर सिलेबस. किसी भी एग्ज़ाम की मेरा मानना है कि चाबी जो है, की है, सक्सेस की की है, वो है सिलेबस। आपको सिलेबस थरली पता होना चाहिए। मैंने सबसे पहले चीज़ ये की कि मैंने सिलेबस थरली पढ़ा, और एक बार नहीं, इस पूरी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन की जर्नी के टाइम पे मैंने बहुत बार सिलेबस पढ़ा, बार बार सिलेबस रीड करती थी, सो that आप फोकस रहते हो, आपको आप बिल्कुल सही दिशा में जाते हो, आपको पता है कि आप क्या चीज़ कर रहे हो, क्या चीज़ मिस कर रहे हो, पूरे सिलेबस में आपने कौन सी चीज़ पे ज़्यादा ध्यान दिया है, कौन सी चीज़ छूट गई है, कोई चीज़ नहीं पता है। तो कई बार सिलेबस रीड करने से मुझे बहुत हेल्प होती थी फोकस रहने में, स्टडीज़ को लेके, अपनी प्लानिंग को लेके। So second step is know your syllabus. Now the third one is choose the right resources. आज के टाइम पे बहुत ईजीली आपको बहुत सारे रिसोर्सेज अवेलेबल होते हैं। तो मैं ऑनलाइन शॉपिंग ऐप पे गई और बहुत सारी बुक्स मुझे अवेलेबल दिखाई दे रही थी। मैंने एक पर्टिकुलर बुक ली है, एक एक सब्जेक्ट की दोनों जो पेपर होते हैं तो एक एक बुक आती है एक ही पर्टिकुलर पब्लिकेशन से, तो मैंने वो ली, दो बुक टोटल, और मैंने अपनी पढ़ाई स्टार्ट की। और सिर्फ बुक्स नहीं, आजकल के ज़माने में बहुत सारे ऐप्स भी होते हैं, तो मैंने कई सारे ऐप्स की भी हेल्प ली है। आ, मैं नाम नहीं बताऊंगी, लेकिन बहुत सारे ऑनलाइन ऐप्स अगर आप देखोगे तो हर Competitive Exam के लिए आपको प्ले स्टोर पे दिख जाएंगे। तो काफ़ी सारे ऐप्स मैंने डाउनलोड किए, चेक किया, नहीं पसंद आया तो डिलीट किया, दूसरा डाउनलोड किया। तो ऐसे मैंने बहुत सारे ऐप्स भी देखे, काफ़ी सारे ऐप्स से जो है अलग-अलग ऐप्स से मैंने थोड़ी बहुत प्रैक्टिस की, तो उससे काफ़ी हेल्प मिली मुझे। लेकिन आप पूरी तरह से किसी भी ऐप पे निर्भर नहीं रह सकते हो। मेरा सबसे इम्पॉर्टेंट रिसोर्स था मेरी बुक। और ऐसे मैंने पढ़ा था कई बार कि UGC NET के एग्ज़ाम के लिए जो बहुत डिफ़िकल्ट एग्ज़ाम है, आप सिर्फ एक बुक पे डिपेंड नहीं कर सकते हो। तो मैं भी बहुत एंशियस थी इस चीज़ को लेके, लेकिन प्रैक्टिकल होके अगर सोचे तो मैंने सोचा कि मुझे प्रैक्टिकल होके सोचना चाहिए, और मेरी सिचुएशन में मेरे लिए पॉसिबल नहीं था कि मैं इतनी सारी बुक्स एक साथ पढ़ पाऊँ। मैं इतना ज़्यादा टाइम नहीं दे सकती थी because so many things I already have on my plate. I am a mother, I teach and then I vlog, और इस सब के बीच में पढ़ाई करना, ये इस एग्ज़ाम के लिए इतना टाइम देना मेरे लिए पॉसिबल नहीं हो रहा था। तो मैंने सोचा कि बिल्कुल सिंगल सिंगल माइंडेडली सिर्फ एक जो बुक है मेरे पास उसी पे मैं फोकस करती हूँ। तो मैंने सिर्फ एक ही बुक रिफ़र की है।
कुछ कुछ टॉपिक्स जो मुझे उस बुक में नहीं समझ में आते थे, जो मेरा मेन सब्जेक्ट है एजुकेशन के लिए तो मैंने मास्टर्स की नोट्स अपनी रिफ़र की, मास्टर्स की जो नोट बुक्स थी, टेक्स्ट बुक्स थी, वो रिफ़र करी। फिर ऐप्स के काफ़ी हेल्प ली और फिर ऑनलाइन भी बहुत सारे टॉपिक्स जो ऐसा लगता था नहीं मुझे समझ में आ रहा है, ईजी एक्सप्लेनेशन नहीं मिल रहा है, तो मैं ऑनलाइन सर्च करती थी। तो ऐसे बहुत सारे रिसोर्सेज हैं जिसकी हेल्प आप ले सकते हैं, किसी भी एक रिसोर्स पे आप डिपेंड नहीं कर सकते। तो आपके सब्जेक्ट के हिसाब से, आपके टॉपिक्स के हिसाब से आप रिसोर्सेज चूज़ करिए। Fourth and the most important, prepare your study plan, prepare a strategy. तो बुक्स ख़रीदने के बाद, एप्लीकेशन देने के बाद, सिलेबस अच्छे से पढ़ लेने के बाद मैंने सबसे पहले चीज़ की जो थी वो कि स्टडी प्लान बनाया। अभी ये एक बार नहीं बनाया, मैं उन लोगों में से नहीं हूँ, मैं नहीं फॉलो कर पाती और I am sure आप में से कुछ होंगे कि एक बार टाइम टेबल बना लिया और उसी पे बिल्कुल स्टिक रहे। मैं ऐसे नहीं कर पाती हूँ। मेरी आदत है कि मैं बहुत बार टाइम टेबल बनाती हूँ और हर बार चेंज करती रहती हूँ, क्योंकि एक टाइम प्लान जो एक स्ट्रेटजी है वो मैं काफ़ी दिन तक फॉलो नहीं कर सकती। लाइफ इतनी स्टेटिक नहीं होती है, बहुत सारी चीज़ें होती रहती है, तो हम प्लान के हिसाब से अपनी लाइफ नहीं जी सकते हैं और लाइफ को भी थोड़ा इंपॉर्टेंस देना पड़ता है। तो आ, कहने का मतलब ये कि आपको हर बार टाइम का जो आपका प्लान है वो चेंज करना पड़ेगा। उसके लिए आपको एकदम पैनिक नहीं करना है कि मैं नहीं कर पा रही हूँ, कर पा रहा हूँ या नहीं हो पा रहा है, हम लोग नहीं कर पा रहे। जैसे आ, आपका टाइम है, आपको एडजस्ट करना है आपकी रूटीन के हिसाब से, आपकी लाइफ के हिसाब से। मैंने सबसे पहले फर्स्ट टाइम टेबल बनाया। टाइम टेबल बनाने का यही मेरा सिंपल फंडा होता है कि जितने भी टॉपिक्स है, टेन टेन यूनिट्स थे दोनों पेपर में, तो और जितने रिमेनिंग डेज़ बचे थे एग्ज़ाम में, एक महीना छोड़ के, एग्ज़ाम के पहले का एक महीना छोड़ के जितने भी दिन बचे थे, तो उसको मैंने डिवाइड कर लिया। अप्रॉक्सीमेटली कितने दिन आते हैं किस पर्टिकुलर टॉपिक को या किस पर्टिकुलर पोर्शन को, यूनिट को कंप्लीट करने के लिए, उस हिसाब से मैंने अपनी पढ़ाई स्टार्ट की। फिर ऐसे होता है कि एक दो हफ्ते बाद ऐसे लग रहा है कि नहीं, वो जो हमने प्लान किया था उतना पूरा कवर नहीं हुआ है, मैं फिर से नया प्लान बनाती हूँ। ऐसे बहुत बार मैंने किया इस पूरी जर्नी में, बहुत बार टाइम प्लान बनाया और बहुत बार फॉलो नहीं हो पाया, लेकिन मैं फिर भी गिव अप नहीं करती थी। मैं नए नए स्ट्रेटजी बनाती जाती थी और उस हिसाब से अपने आप को प्रिपेयर करती जाती थी। लेकिन मैं आप लोगों को डीमोटिवेट नहीं करना चाहती उस चीज़ को लेके कि टाइम टेबल बनाइए और उसको फॉलो नहीं करिए, ईजी होता है। जो लोग फॉलो कर पाते हैं बहुत बेस्ट चीज़ है, बहुत अच्छी चीज़ है। अगर आप ऐसे कर सकते हैं तो आपको यही करना चाहिए कि जो भी आपने प्लान बनाया है उसको आप स्टिक रहे, उसको बिल्कुल अच्छे से पाबंदी से पढ़े। मैं अपना ट्रुथ बता रही हूँ ऑनेस्टली कि मैं नहीं कर पा रही थी। मैंने बताया आपसे कि मैं बहुत सारी चीज़ों में ऑलरेडी इन्वॉल्व हूँ और हर चीज़ पे आप आपको टाइम देना पड़ता है हर चीज़ के लिए। तो मैं इतना ज़्यादा टाइम नहीं दे पा रही थी और बिल्कुल जो मैंने प्लान बनाया था उस हिसाब से नहीं चल पा रही थी। मेरा अक्सर ऐसे होता था कि जो मेरा पोर्शन कंप्लीट होना चाहिए एक हफ़्ते की एंड में वो नहीं होता था, बट फिर भी मैं कंटिन्यू करती थी और फिर एक महीने के बाद या दो तीन हफ्ते के बाद फिर से नया प्लान बनाती थी, फिर कम दिन बचे हैं पर्टिकुलर पोर्शन के और उसी हिसाब से मैं आगे बढ़ती थी। So that's how you have to go. ये बिल्कुल पर्सनल जर्नी है। मेरा मानना ये है कि आपका जो प्लान है वो आपका इंडिविजुअल प्लान होगा, आपको कोई और बना के नहीं दे सकता है। और ना मैं चाहूँगी कि आप किसी और का बनाया हुआ प्लान फॉलो करें। अपने लाइफ के हिसाब से आपको कौन सा दिन, आपको कौन सा टाइम दिन का सूट करता है, आप सुबह पढ़ते हैं या रात को पढ़ते हैं या कैसे भी मैनेज करते हैं। जैसे लोग बहुत बोलते हैं कि सुबह उठ के पढ़ना चाहिए, रात को देर रात तक जगना चाहिए, तो ना मैं बहुत देर रात तक जग पाती थी और ना मैं बहुत सुबह जल्दी उठ के पढ़ पाती थी। कभी कभार उठ के पढ़ लेती थी। तो दिन भर में जितना भी मुझे टाइम मिलता था मैं पढ़ाई करती थी। मेरा बस यही फंडा था कि मैं जितना हो सके कोशिश करूँगी हंड्रेड परसेंट दिन में मुझे जितना भी टाइम मिले मैं उसको यूटिलाइज़ करूँगी, तो मैं वही करती थी। So you have to go individually about your plan. आपको अपना पर्सनलाइज्ड स्ट्रैटेजी प्लान बनाना है और उसको फॉलो करना है। फिर प्रिपेयरिंग योर ओन नोट्स, ये बहुत हेल्प करता है, स्पेशली एग्ज़ाम के एंड टाइम पे जब एग्ज़ाम नज़दीक आ रहा होता है तो इतनी पूरी हैवी बुक को आप रिवाइज़ नहीं कर सकते हो, तो रिवीजन के टाइम पे जो आपने नोट्स बनाई है ये आपके बहुत काम आती है आती है। और एक और एक चीज़ जो मुझे हेल्प हुई है इस नोट बनाने की स्ट्रैटेजी से ये कि जब आप मैं नई नई एग्ज़ाम में मतलब ये मैंने अप्लाई किया तो मैं बहुत एक्साइटेड थी, बहुत अच्छे से पढ़ती थी, बहुत सारा टाइम पढ़ती थी। लेकिन एक टाइम के बाद आता है कि आप बोर होने लगते हो, थोड़ा सा एलिनेटेड फील होने लगते हो और ऐसे लगता है कि यू हैव हैड इनफ. तो ऐसे टाइम पे जब फिर आप पढ़ाई करते हो, मेरे साथ ऐसे होता था कि मैं पढ़ाई करती थी तो फोकस नहीं कर पा रही थी, इधर उधर ध्यान जाता था, I start to think about something else और मैं बिल्कुल फोकस नहीं रह पा रही थी। I am sure ऐसे आप में से कई लोगों के साथ होता होगा कि एग्ज़ाम में आप बुक खोल के बैठे हैं और आप आधा घंटा हो गया और आप रियलाइज़ करते हैं कि आपका एक पैराग्राफ भी नहीं पढ़ के हुआ है, आपके दिमाग में गया ही नहीं कि आप क्या पढ़ रहे हो, आप पढ़ भी रहे हो तो आपको नहीं पता कि आप क्या पढ़ रहे हो, कुछ समझ में नहीं आया। तो ये होता है क्योंकि आप फोकस नहीं होते हो या एकदम ध्यान से नहीं पढ़ पा रहे हो कॉन्सेंट्रेशन के साथ। तो मैंने रियलाइज़ किया कि अगर मैं एकदम पैसिव होके बैठ के पढ़ रही हूँ तो बॉडी एकदम लेथार्जी मोड में चली जाती है और बिल्कुल भी आप एक्टिव नहीं रहते हो तो आप कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाते हो। तो मैंने ये अपना तरीका ढूंढा कि जब मैं रीड करती थी उसमें से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को मैं जॉट डाउन करती थी, अपनी खुद की नोट्स बना रही थी। तो इस तरीके से मैं जितना भी टाइम पढ़ती थी वो पूरा मेरा प्रोडक्टिव टाइम होता था, मैं बिल्कुल ध्यान से पढ़ती थी। ऐसे नहीं हो रहा कि मैं घंटों बैठी और कुछ नहीं पढ़ पाई। तो ये तरीका मेरे लिए बहुत काम आया, स्पेशली आखिर के समय में। इससे मेरा ये हुआ कि मेरी नोट्स प्रिपेयर होती जा रही है रिवीजन के लिए, प्लस जो मैं टाइम बैठी हूँ वो मेरा प्रोडक्टिव टाइम है। भले मैं आधा घंटा या एक घंटा ही बैठ पाई हूँ, लेकिन जितना भी मैं कर पाई हूँ वो पूरा मेरे दिमाग में फ्रेश होता है। और अपनी नोट्स अगर आप प्रिपेयर करोगे तो I am sure आपको ये बहुत हेल्प करेगी। सिक्स स्टेप के क्लियर बेसिक कॉन्सेप्ट। किसी भी एग्ज़ाम का ऑब्जेक्टिव यही होता है, जज करने का, एग्ज़ाम लेने वाले का ऑब्जेक्टिव यही है कि कुछ ऐसे टॉपिक्स होते हैं मेन बेसिक्स जिसको बोलते हैं हम, फाउंडेशन, वो जो भी एग्ज़ाम दे रहा है उसके दिमाग में क्लियर होने चाहिए। ये बेसिकली ऑब्जेक्टिव होता है, मेरा मानना है, मैंने जैसे ऑब्जर्व किया है तो मुझे लगता है कि यही होता है कि जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो सबको एटलीस्ट पता होनी चाहिए, वही एग्ज़ाम क्रैक कर पाता है। तो जब एग्ज़ाम करीब आ रहा था तो मैंने यही ध्यान दिया कि मुझे सारे जो बेसिक कंसेप्ट्स हैं वो क्लियर होने चाहिए। बहुत सारी चीज़ें आपको याद नहीं रहेगी, आपका दिमाग कंप्यूटर नहीं होता है कि आपको हर चीज़ का, हर फिलोसफर का, ऑथर का नाम याद रहे, साइंटिस्ट का नाम याद रहे, आपको डेट याद रहे, हर बार इसे पॉसिबल नहीं होता है। जिन लोगों की मेमोरी बहुत अच्छा अच्छी होती है उन लोगों के लिए अच्छी चीज़ है, लेकिन हर कोई ऐसा नहीं याद कर पाता है। लेकिन अगर आप बेसिक कंसेप्ट आपका क्लियर रहेगा तो I think आप बहुत अच्छा कर लोगे एग्ज़ाम में। आपको और इसके लिए आपको हेल्प होगी सिलेबस से। सिलेबस में आप देखते रहो, बार बार रीड करो और देखो कि आपको हर टॉपिक के बारे में एटलीस्ट बेसिक नॉलेज होनी चाहिए। तो एग्ज़ाम के शुरुआत में जैसे ही एग्ज़ाम नज़दीक आ रहा था, मेरा ऑब्जेक्टिव यही था पढ़ाई का उस वक्त के सिर्फ अब ये देखना है मुझे कि मेरे सारे जो सिलेबस में जो बेस बेसिक फाउंडेशनल जो कॉन्सेप्ट्स है वो मेरे दिमाग में क्लियर होने चाहिए, और उसी हिसाब से फिर मैं प्रिपरेशन करती थी अपने एग्ज़ाम की। और लास्ट जो बहुत इम्पॉर्टेंट है किसी भी Competitive Exam के लिए, I think के पास्ट के जो क्वेश्चन पेपर्स है उसके प्रैक्टिस करना, और ये आपको थ्रू आउट योर जर्नी करना है। ऐसे नहीं कि पूरा आप सोचोगे कि पूरा पहले पढ़ाई कर लेते हैं फिर पास्ट पेपर। मैंने तो ऐसे नहीं किया, मैंने तो सबसे पहले स्टार्ट ही किया कि मैंने लास्ट ईयर्स के पेपर देखे, सिलेबस देखने के बाद मैंने पहले पेपर ही देखे और फिर मैंने पढ़ाई स्टार्ट की। पेपर देखा और मैंने एक पेपर सॉल्व भी किया कि मुझे अंदाज़ा हो कि वेयर I stand exactly, कि अभी मेरे को मुझे कितनी पढ़ाई करनी बाकी है। तो आपको पता चलता है कि आप आगे आपको कितना एफर्ट डालना है। तो मैंने सबसे पहले पेपर ही सॉल्व किया और फिर मैंने अपनी पढ़ाई स्टार्ट की। फिर कुछ पढ़ाई होने के बाद फिर से मैंने पेपर सॉल्व किए। तो ऐसे आपको थ्रू आउट योर जर्नी थोड़े थोड़े इंटरवल में पेपर सॉल्व करने चाहिए और एंड में तो स्पेशली बहुत ही ज़्यादा पास्ट क्वेश्चन पेपर्स को आपको प्रैक्टिस करना चाहिए, ये बहुत हेल्पफुल होता है। So practice your past papers a lot as much as you can.
तो I am sure ये सारी चीज़ें अगर आप फॉलो करोगे तो आप ज़रूर कोई भी एग्ज़ाम, किसी भी तरह का Competitive Exam क्रैक कर सकते हो। तो लर्नर्स, मैंने बस यही सारी चीज़ें की हैं, इसके अलावा और कोई भी चीज़ नहीं की है जो मैं आपसे शेयर नहीं कर रही हूँ। मैंने सिर्फ यही चीज़ें की, कुछ भी स्पेशल अलग से नहीं किया और क्लियरली मुझे सक्सेस मिली। तो आप भी अगर किसी Competitive Exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये टिप्स को अप्लाई कीजिए, बताइए मुझे, फीडबैक दीजिए कि आपको ये टिप्स यूज़फुल लग रही है कि नहीं। और साथ ही अगर आप कोई और टॉपिक के ऊपर वीडियोस चाहते हैं तो मुझे कमेंट में लिख के ज़रूर बताइए। और जाने से पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, always remember that you can do it. You can do whatever you want if you put your mind to it. So never give up. And all the best to all of you. And if you like this video, give this video a thumbs up, share among your friends and subscribe to the channel. Thank you very much.